नशकर मैं हूँ सुख्रती ईरोई चैटर जी और बोल्स काई में आप सभी का स्वागत है हर दूसरी चीज में मिलावट पाई जाती है मिलावट के कारण हमें कई सारी बीमारियां घेर लेती है और हमें अस्पताल के चकर काटने पड़ते हैं इनी बीमारियों में से एक है पत्री पत्री की बीमारी भी मिलावट के कारण ही होती है अगर एक बार किसी को पत्री हो जाए तो उसे तेज दर्द और उल्टियां होती है ये दर्द काफी खतरनाक है और कई लोग दर्द के कारण बेहोश तक हो जाते हैं लेकिन आज हम आपको पत्री का एक बेहधी सरल और असरदार उपाय बताएंगे सिर्फ एक सबजी खाने से आप पत्री से मुक्ति पा सकते हैं बतादें कि तोरई भले ही खाने में कई लोगों को पसंद ना आती हो लेकिन तोरई के कई बड़े फायदे हैं सबसे बड़ा फायदा तो पत्री की बीमारी में ही होता है आयरुवेद में तोरई को पत्री की बीमारी का सबसे बड़ा इलाज माना गया है कहा जाता है कि अगर रोज सुबर तोरई को गाय के दूद या फिर ठंडे पानी में घिसकर सुबह के समय पीने से पत्री तूटने लगती है और खत्म हो जाती है आपको ऐसा कम से कम तीन दिन करना होगा और इसके बाद आप खुद ही महसूस करेंगे कि आपको दर्द में काफी कमी आई है कुछ दिन बाद ये बीमारी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें